Hello friends, welcome to my channel. तो आज के इस वीडियो पे हम बात करने वाले हैं classifications of the parasympatholytic drugs और anticholinergic drugs. इस वीडियो पे हम बात करने वाले हैं basic classification के बारे में, कैसे हम उसको क्लासीफाई कर सकते हैं, उसके बाद जो बेसिक उनके clinical uses हैं, उनके क्या बेसिक्स एडीआर हैं, साइड इफेक्ट्स हैं और क्या उनके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। हम कुछ इसमें निमोनिक्स बात करेंगे, किस तरीके से आप इनके क्लिनिकल यूज और एडीआर को याद कर सकते हैं। तो ये वीडियो बेसिकली आपके एनएस pharmacology के अंडर में जो आते हैं drugs, drugs used in the ANS pharmacology, जिसमें आपके पैरासिम्पैथोमाइमेटिक हमने देख चुके हैं पिछली वीडियो पे। आज हम देख रहे हैं parasympatholytic drugs. फिर नेक्स्ट क्लासेस में और हम कुछ देखने वाले हैं। सो, अगर आप वीडियो पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। इस तरह से वीडियो मैं आपके लिए प्रोवाइड करते रहता हूं। आप जाके प्लेलिस्ट जरूर चेक कीजिएगा, जिसका लिंक मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दिया है। So let discuss about the topic parasympatholytic और Muscarinic रिसेप्टर ब्लॉकर्स। अब पैरासिम्पैथोमाइमेटिक क्या है ये पहले समझ लेते हैं शॉर्ट शॉर्ट व्यू पे। तो ऐसे ड्रग्स जो कि कोलिनर्जिक सिस्टम को या एसिटाइलकोलिन की एक्टिविटी को या पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम की एक्टिविटी को माइमिक करे, उसे हम बोलते हैं कोलिनोमाइमेटिक या parasympathomimetic drugs. बट ऐसे ड्रग्स जो उनको अपोज करे, जो अपोजिट इफेक्ट आपको देखने को मिले, उसे बोल सकते हैं हम लोग parasympatholytic drugs या anticholinergic drugs या Muscarinic रिसेप्टर ब्लॉकर्स ड्रग। बात करें कोलिनोमाइमेटिक ड्रग्स की या आपके कोलिनर्जिक ड्रग्स की, उसमें आपके दो मेजर रिसेप्टर्स होते हैं, एक होता है Muscarinic, एक होता है निकोटिनिक। बट पैरासिम्पैथोलाइटिक्स जो पढ़ रहे हैं, इसमें जितने भी ड्रग्स हैं, जितने भी anticholinergic drugs हैं, वो केवल Muscarinic रिसेप्टर्स के इफेक्ट्स को ही अपोज करेगा, एंटागोनाइज करेगा, चाहे वो एम वन का हो, एम टू का हो या एम थ्री हो या एम फोर फाइव हो। निकोटिनिक रिसेप्टर्स के एंटागोनाइज नहीं करते हैं। उसके लिए अलग क्लास है जिसे बोलते हैं हम लोग गैंग्लियोनिक ब्लॉकर, खासकर एनएन रिसेप्टर ब्लॉकर को बोलते हैं, या फिर न्यूरोमस्कुलर ब्लॉकर, जहां पे एनएम ब्लॉकर की बात करें, उसके लिए अलग से क्लास हम डिजाइन किए हैं। तो शुरू करते हैं इसके classification को। तो फर्स्ट हम देख लेते हैं parasympatholytic drugs में, जिसे हम बोलते हैं Muscarinic एंटागोनिस्टिक एंटागोनिस्ट, जिसमें एम वन, एम टू या एम थ्री रिसेप्टर्स को ये ब्लॉक कर सकते हैं। उसमें पहला क्लास हमारा है एल्कलॉइड्स। जो फर्स्ट है हमारा ड्रग है atropine. Atropine is the major important drugs of this class. हम Atropine की pharmacology पढ़ते ही हैं और Atropine सारे रिसेप्टर्स पे, चाहे एम वन हो, चाहे एम टू हो, चाहे एम थ्री हो, एम फोर हो या एम फाइव हो, सबको ब्लॉक कर सकता है और एसिटाइलकोलिन के इफेक्ट को अपोज कर सकता है, उसे बाइंड होने से रोक सकता है। तो इसे हम केमिकली बात करें तो ये डेक्स्ट्रो और लीवो मतलब racemic mixture of the hyoscyamine भी बोल सकते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। नेक्स्ट ड्रग हमारा है Scopolamine. Scopolamine बेसिकली आपके centrally acting strong action show करता है।
जबकि Atropine जो है आपके पेरिफेरल रीजन्स पे स्ट्रांगली बिहेव करता है या एक जो इफेक्ट्स हैं वो शो करता है। नेक्स्ट हमारा है सोलेनिन, जो कि आपको पोटैटो से मिलता है। जो Atropine है वो मिलता है एट्रोपा बेलेडोना से, जो Scopolamine है वो मिलता है हमारा हाइसोमस नाइगर से। ठीक, नेक्स्ट हमारा है सेमी Semisynthetic डेरिवेटिव्स, मीन्स इनका जो सिंथेसिस है वो हम एल्कलॉइड के थ्रू ही करते हैं, एल्कलॉइड को लेकर ही करते हैं। तो इसमें हमारा ड्रग आते हैं Homatropine. Homatropine की बात करें, इसे हम लोग मीडियाट्रिक एक्शन के लिए यूज़ कर सकते हैं, आई ड्रॉप के रूप में यूज़ करते हैं। उसके अलावा atropine, methonitrate, hyoscine butyl bromide, ipratropium, tiotropium और ऑक्सीट्रोपियम, ये जो ट्रोपियम डेरिवेटिव्स हैं, जितने भी ट्रोपियम्स हैं ना, ये एक तरीके से ब्रोंकियोडायलेटर्स हैं, जो कि एम थ्री रिसेप्टर्स जो हैं खासकर ये हैं एम थ्री ब्लॉकर ड्रग हैं और ये आपके ब्रोंकस पे काम करते हैं, जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट हैं उसमें जाके ये ब्लॉक करते हैं, जिससे हमको ब्रोंकोडायलेटर इफेक्ट मिलता है। क्योंकि जो एसिटाइलकोलिन है वो क्या करता है, ब्रोंकियो कॉन्स्ट्रिक्शन कॉज करता है, इसलिए अस्थमा पे पेशेंट पे हम लोग यूज़ नहीं करते हैं। ठीक है, हम आगे देखने ही वाले हैं। उसके अलावा नेक्स्ट हमारा है Synthetic डेरिवेटिव्स, जिसमें फर्स्ट हमारा है anti secretory and anti spasmodic drug. Anti secretory मतलब जो भी आपके जीआई सिक्रेशंस हैं, आपके सिक्रेटरी ग्लैंड्स हैं, उसको इनहिबिट करता है। और एंटी स्पाज्मोडिक मतलब जो भी हमारे जीआईटी का जो कॉन्ट्रेक्शंस हैं उसको रिलैक्स करता है। ठीक है, तो फर्स्ट हमारा इसमें है टर्सरी एमीन्स, जिसमें आते हैं Dicyclomine और pirenzepine. Dicyclomine, pirenzepine anti secretory drugs हैं। ये फ्रिक्वेंटली हम एंटी इमेटिक के रूप में या फिर एंटी गैस्ट्रिक के रूप में यूज़ करते हैं, प्रेगनेंसी पे यूज़ करते हैं या बच्चों पे यूज़ कर सकते हैं। जो पेट में मरोड़ होते हैं ना, उसको ठीक करने के लिए Dicyclomine का सिरप आता है। या पायरेंजेपिन्स वगैरह हैं, इनका जो है हम लोग प्री एनेस्थेटिक्स के रूप में यूज़ कर सकते हैं। जब कोई ऑपरेशन करना हो उससे पहले हम ये ड्रग यूज़ कर सकते हैं as a pre anaesthetic agent, ताकि जो भी सिक्रीशन हो, जीआई सिक्रीशन हो, वो ब्लॉक हो जाए और ऑपरेशन करते हुए आपकी ये जो सिक्रीशन की दिक्कत ना हो। फिर नेक्स्ट हमारा क्वाटरनरी कंपाउंड्स, जिसमें आते हैं Propantheline है, Oxyphenonium, आपके क्लिनिडियम, Pipenzolate, आइसोप्रोपियोमाइड एंड ग्लाइकोपायरोलेट। ये सब जो ड्रग्स हैं वो हमारा एंटी सिक्रेटरी और एंटी स्पाज्मोडिक के रूप में यूज होता है। नेक्स्ट हमारा है मिड्रियाटिक। तो मिड्रियाटिक मतलब होता है हम लोग आई ड्रॉप यूज कर सकते हैं, जैसे कि Tropicamide का फ्रिक्वेंटली यूज करते हैं आपके आई टेस्टिंग के दौरान, या Cyclopentolate का यूज कर सकते हैं। इससे क्या होता है, पीपल जो है डायलेट हो जाता है। ठीक है, और हम इजीली इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं, डायग्नोस कर सकते हैं आपके जो भी कैटरेक्ट है, ग्लूकोमा है, उन लोगों वगैरह के लिए। बट इसमें दिक्कत ये होता है कि इसको लगाने के बाद हम जो हैं आपका पीपल है वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो पाता, कॉन्स्ट्रिक्ट नहीं हो पाता, उससे आपका जो नियर विजन है वो प्रॉपरली नहीं होगा। इससे होता है आपका साइक्लोप्लेजिया एक्शन, जिसे बोल सकते हैं ब्लर्ड विजन। ठीक है, ये कॉज कर सकता है।
ठीक। उसके अलावा नेक्स्ट हमारा वेसिको सेलेक्टिव। वेसिको सेलेक्टिव में आते हैं ऑक्सीब्यूटिनिन, फ्लेवेक्सेट और टोल टेट्रोडीन। क्लिनिकली इसका यूजफुल नहीं होता है। फिर एंटी पार्किंसन या एंटी पार्किंसनियन, तो एंटी पार्किंसन इफेक्ट भी शो करता है, खासकर बेंज हेक्सोल है, ट्राईहेक्सीफिनाइल फेन फेनाइडिल वगैरह है, जो सेम नाम है इसका, दो नाम है इसका। उसके अलावा प्रोसाइक्लिडिन और बिप्रेडिन, ये जो तीनों ड्रग हैं वो आपके सेरेब्रो सेलेक्टिव हैं, ये ब्रेन के अंदर पहुंच सकते हैं, मतलब इनकी लिपिड सोलुबिलिटी अच्छी होती है, इसलिए इन ड्रग्स का हम यूज़ कर सकते हैं इसे एंटी पार्किंसन में, क्योंकि पार्किंसन जानते ही हैं कि एक तरीके से मोटर कोऑर्डिनेशन डिफेक्ट होता है उस पर, तो एटेक्सिया वगैरह होता है उस पर, आप ट्रिमिंग होती है, हाथ पैर कांपते हैं, है ना, प्रॉपरली आप ग्रिप, जो ग्रिप है आपका मसल्स कोऑर्डिनेशन का वो प्रॉपर नहीं हो पाता है। और क्यों होता है? डोपामिन की कमी से और आपके एसिटाइलकोलिन की अधिकता से या हाइपर एक्टिविटी से। तो anticholinergic drugs जो हैं उस हाइपर एक्टिव जो है हमारा एसिटाइलकोलिन है उसको ये कम करता है ताकि आपको प्रॉपरली काम हो सके, ठीक। उसके अलावा नेक्स्ट हमारा आ, हाँ आते हैं हम लोग clinical uses पे, क्या इसके basic uses हैं। तो जैसे हमने देखा था इसमें Antisecretory ऐसे प्री एसिडिक्स एजेंट्स में जो मेन ड्रग हम यूज करते हैं वो है ग्लाइकोपायरोलेट। नेक्स्ट हमारा एंटी स्पाज्मोडिक या एब्डोमिनल क्रैम्प्स में यूज कर सकते हैं Hyoscine ब्यूटाइल ब्रोमाइड और आपका Dicyclomine भी यूज करते हैं इस पर। फिर है एंटी अस्थमेटिक, जितने भी ट्रोपियम्स हैं इप्राट्रोपियम, टायोट्रोपियम और ऑक्सीट्रोपियम। फिर नेक्स्ट है एंटीमेटिक मोशन सिकनेस में हम लोग Dicyclomine और Scopolamine का यूज कर सकते हैं। फिर Mydriatics में जैसे हम देखा था Tropicamide और Cyclopentolate. और एंटी अल्सर में हम लोग यूज कर सकते हैं पायरेंजेपिन और Dicyclomine का यूज कर सकते हैं। तो ये कुछ बेसिक्स इनके clinical uses हैं। इसके अलावा जो एंटी पार्किंसनियन है उसमें हम लोग जो हैं बेंजहेक्सोल का यूज कर सकते हैं और प्रोसाइक्लिडिन और बिप्रेडिन, ठीक। नेक्स्ट हमारा है ऑर्गेनोफॉस्फेट और मशरूम पॉइजनिंग। ऑर्गेनोफॉस्फेट डेरिवेटिव्स जो हैं कोलिनर्जिक ड्रग्स हैं, एंटीकोलिनेस्टरेज ड्रग हैं या कोलिन स्ट्रेस एंजाइम इनहिबिटर्स हैं, वो ड्रग की वजह से कोलिनर्जिक एक्टिविटी बढ़ जाती है, तो उसको हम कम कर सकते हैं। या मशरूम पॉइजनिंग, मशरूम भी जो है कोलिनर्जिक एक्टिविटी शो करती है, खासकर Muscarinic एक्टिविटी, तो उनके अगेंस्ट में हम लोग अगर उनका हाई डोज हो गया है, टॉक्सिटी हो गई है, पॉइजनिंग हो चुकी है, तो हम उसमें Atropine सल्फेट यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इनके basic clinical uses हैं। बात करें कॉन्ट्रा इंडिकेशन की, कहाँ पे हमको यूज नहीं करना है, तो इसका हम यूज एज ए अरिथमिया में नहीं करते हैं और आपके ग्लोकोमा पे यूज नहीं करते हैं, ठीक है, क्योंकि आपका ये ग्लोकोमा कॉज कर सकता है, क्योंकि आपका जो पिलोकार्पिन वगैरह है वो एंटी ग्लोकोमिक ड्रग है ना, उसके अपोजिट काम करता है। एसिटाइलकोलिन के अपोजिट काम करने वाले ड्रग्स ही anticholinergic drugs हैं, जिसमें Atropine मेन ड्रग है, याद रखिए। चलिए नेक्स्ट आते हैं हम लोग निमोनिक्स पे कैसे हम याद कर सकते हैं। क्लिनिकल यूज के लिए आप याद रखिए Atropa, A for as Mydriatic, T for traveller diarrhoea, R for rapid onset on mushroom poisonings और organophosphate poisoning, O for organophosphate poisonings, P for pre anaesthetics agent and A for arrhythmia, खासकर ब्रेडी अरिथमिया, मतलब जिनका हार्ट रेट कम हो चुका है उसमें हम यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि आपके जो ये, अ, एम टू रिसेप्टर्स को ब्लॉक करते हैं, एम टू रिसेप्टर को ब्लॉक करने की वजह से जो है आपका हार्ट की एक्टिविटी थोड़ी सी बढ़ जाती है, क्योंकि कोलिनर्जिक सिस्टम से क्या होता है, एम टू क्या है, जी I P C R है, तो एम टू से क्या होता है, हार्ट रेट कम होता है, उसको ये पोज करता है एक तरीके से। नेक्स्ट हमारा ए डी आर। ए डी आर के लिए याद रखिए आप धतूरा, D for dry mouth, A for, H for hot skin, hot dry skin, A for accommodation eye defect, T for tachycardia, U for, uh, urinary retention, R for respiratory depression and A for ataxia and acute congestive glaucoma. ये इसमें कुछ ए डी आर है। सो नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ और बात करेंगे। वीडियो अच्छा लगा तो जरूर लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड से शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए, फीडबैक दीजिए और चैनल को सपोर्ट कीजिए। Thank you, keep watching.